तो एसर्शन के केस में देखो टी टू है थर्टीन और टी फाइव है ट्वेंटी फाइव, तो ए प्लस जी क्या हो जाएगा थर्टीन और ए प्लस फोर डी हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। अगर हम इन इक्वेशन को सॉल्व करें तो क्या आएगा, ए आ जाएगा नाइन और डी आ जाएगा फोर। तो therefore T nine equal to A plus nine minus one D और T seven equal to nine plus seven minus one four thirty five. Solve करते हैं इसका मतलब।
तो होमवर्क में सबसे पहले तो एनसीईआरटी के एक्सरसाइज 5.4 से लेके 5.6 नोटबुक में कंप्लीट हो जानी चाहिए। मैं कल चेक करूंगी। दूसरा, कल प्रोजेक्ट फाइल की सबमिशन का आखिरी दिन है। जिस जिसने नहीं सबमिट करी वो याद से कर लेना, वरना जीरो दूंगी, जीरो।
तो मान लो x litres of water required है। Now total mixture कितना हो जाएगा हमारा, x plus one one two five litres. Now it is evident that the amount of acid contained in the resulting mixture वो कितना होगा, 45% ऑफ 1125 लीटर्स। तो अपना चैप्टर तो खत्म हो गया है। तो, अ, कल की क्लास में आती है, मैं होमवर्क डिस्कस कर लेंगे। एक्सरसाइज 1 और 2 पूरी करके आना, और जो तुम्हारी आएगी तो डीपीपी है वो कर लेना बस।
कल प्रोजेक्ट फाइल की सबमिशन का आखिरी दिन है। जिस जिसने नहीं सबमिट करी वो याद से कर लेना, वरना जीरो दूंगी, जीरो।
सब छोड़, जाके दूध ब्रेड लिया, नहीं तो दुकान बंद हो जाएगी।
एक लेक्चर से दूसरे लेक्चर के बीच में मिनिमम तुम्हारी तीन रिवीजन हो जानी चाहिए। और अगर
एक सेकंड रुको भैया, कहाँ से कर ले तीन रिवीजन? आप तो बोल के चले जाते हो कि तीन रिवीजन मार लो, डीपीपी भी कर लो, फिर मॉड्यूल भी कर लो, फिर उसके बाद ये सैंपल पेपर भी कर लो। कहाँ से कर लें? इसके लिए टाइम कहाँ से निकालें? सुबह छह घंटे हमारा स्कूल ले जाता है, फिर वहां से आते हैं चार पता नहीं कब बज जाते हैं खाना खाते खाते, फिर चार से आठ वापस हमारी कोचिंग की क्लास होती है, वहां से आते हैं फिर स्कूल का होमवर्क, कोचिंग का होमवर्क, कोचिंग के असाइनमेंट, कोचिंग की डीपीपी, फिर उसके बाद स्कूल की डीपीपी, स्कूल का नोटबुक, स्कूल के प्रोजेक्ट। आठ से बारह के बीच में कहाँ से कर लें ये सब हम? भैया पूरे ना रूटीन की BHASAD मची हुई है। और फिर मम्मी आ जाती हैं कि ये भाई दूध ले आओ, फिर यही ले आओ, वो ले आओ ना।
अरे बस बस बस, शांत मेरी जान शांत, कोई सॉल्यूशन निकालते हैं। सबसे पहले ये बताओ स्कूल कितने बजे तक होता है तेरा?
आठ से बारह होती है।
ठीक है, तो जो स्कूल है तेरा वो स्कूल होता है तेरा आठ से लेके दो बजे तक। फिर उसके बाद कोचिंग कितने बजे तक होती है?
कोचिंग होती है चार से आठ।
ठीक है, तो तेरी जो कोचिंग होती है वो कोचिंग होती है तेरी चार से लेके आठ बजे तक। तो ये जो तेरा दो से लेके चार वाला टाइम है इसके बीच में क्या करता है?
खाना ना खाएं क्या भैया?
अच्छा अच्छा ठीक है, फिर आठ बजे के बाद क्या करता है?
आठ से नौ तक तो डिनर करते हैं, फिर वापस टेबल पे बैठ जाओ, स्कूल का प्रोजेक्ट बनाओ, उसकी नोटबुक कंप्लीट करो क्योंकि अगले दिन चेक होनी है। अगर ये नहीं करा तो फिर वो मैडम नंबर काट देगी। इसे करते करते साढ़े ग्यारह बारह बज जाते हैं। तो आप ही बताओ भैया सेल्फ स्टडी कहाँ से कर लें? आप जो बोलते रहते हो तीन बार रिवीजन मार लो, ये कहाँ से मार लें? फिर लेट सोएंगे तो सुबह नहीं उठ पाएंगे, स्कूल नहीं जा पाएंगे।
अच्छा अच्छा, तो ये दिक्कत आ रही है तेरी। हम्म, एक बात बता, गर्लफ्रेंड है तेरी?
अब इस अब इसमें गर्लफ्रेंड कहाँ से आ गई? वैसे नहीं है।
अच्छा चल मान ले है तेरी गर्लफ्रेंड। अब मान ले उसका कल बर्थडे है, रात के साढ़े नौ ऑलरेडी बज चुके हैं, ठीक है, रात के साढ़े नौ ऑलरेडी बज चुके हैं, तेरे को उसके लिए गिफ्ट लेके आना और दस बजे दुकान बंद हो जाएगी। अब तो भाई गिफ्ट लेने निकलने ही वाला होता है, इतनी बीच में मेरी एक वीडियो का नोटिफिकेशन आ जाता है, तो सबसे पहले तो क्या करेगा?
ऑब्वियसली गिफ्ट लेने जाऊंगा।
वाह बेटे, मुंह पे बेइज्जती मार रहा है।
मतलब भैया आपकी वीडियो तो मैं वॉच लेटर में डाल लूंगा, बाद में देख लूंगा, अभी गिफ्ट ले आऊंगा ना, नहीं तो दुकान बंद हो जाएगी जाके।
हाँ सही है, सही बोला है तूने। अब अगर ये सवाल मैं बच्चों से पूछूंगा ना जाके, तो मैक्सिमम बच्चे ये सेम आंसर देंगे। क्यों? क्योंकि भाई गर्लफ्रेंड का मामला है। बट अगर और कोई चीज होती है जब तुम्हारा दिमाग इतना चलता नहीं है, है ना भाई। मैंने अभी क्या करा, एक दो दिन पहले Instagram पे बच्चों से एक गूगल फॉर्म डलवाया और उसमें मैंने बच्चों से ये पूछा कि ये बताओ तुम्हारा टाइम मैनेज हो नहीं पा रहा है तो एग्जैक्टली तुम्हारा टाइम जा कहां रहा है। ये रहे वो सारे रिस्पॉन्सेस। इन सभी रिस्पॉन्सेज में अराउंड चार पांच हजार रिस्पॉन्सेज थे। इन सभी रिस्पॉन्सेज में 99% बच्चों का सेम ब्लंडर था। पता है क्या सेम ब्लंडर था? देख दिखाता हूं, मैंने अलग से निकाल रखा है। ये देख भैया, मेरा, मैं सुबह उठता हूँ सात बजे, फिर साढ़े आठ तक अपना नहाता धोता हूँ, ब्रेकफास्ट इतने बजे तक करता हूँ, स्कूल इतने बजे तक करता हूँ, लंच ये, फिर उसके बाद कोचिंग होती है, फिर उसके बाद नौ बज जाते हैं रात के मेरे रेस्ट करते करते। अब नौ बजे के बाद सबसे पहले मैं स्कूल असाइनमेंट उठाता हूँ और कोचिंग वर्क उठाता हूँ बारह बजे तक, फिर उसके बाद बारह से सात स्लीप। अब आप भैया मेरे को ये बताओ कि सेल्फ स्टडी कहाँ करें। दूसरे बच्चे आठ से नौ बजे तक भैया पहले मैं स्कूल वर्क करता हूँ, फिर उसके बाद नौ से बारह मैं नोट्स रिवाइज करता हूँ। मतलब पहले स्कूल वर्क करूंगा फिर उसके बाद मैं नोट्स रिवाइज करूंगा। आगे देखता रहे।
भैया सात से नौ बजे तक प्रोजेक्ट वर्क करूंगा, साढ़े नौ से साढ़े दस बजे तक वापस वही प्रोजेक्ट वर्क को कंटिन्यू करूंगा, then some rest and then self study करूंगा। आगे पढ़ भैया, फिर स्कूल का काम और प्रोजेक्ट करता हूं तीन बजे पहले, फिर रात को पढ़ने का मन होता नहीं है मेरा। आगे पढ़ भैया, पहले फिर साढ़े सात पे वापस पढ़ने बैठता हूं, then उसके बाद थोड़ा सा ट्यूशन और स्कूल का काम करता हूं नौ बजे तक, फिर वो हो जाता है, उसके बाद बारह ए एम पे थोड़ा रिवीजन, फिर उसके बाद सो जाओ। देख इसका वापस पढ़, स्कूल वर्क पेंडिंग होता है तो वो करता हूं, फिर उसके बाद एक घंटा बचता है उसमें मैं सेल्फ स्टडी करता हूं। इन सब में एक चीज कॉमन लगी क्या? अबे जब तुम सबसे ज्यादा प्रोडक्टिव होते हो, जिस समय तुम सबसे ज्यादा प्रोडक्टिव होते हो उस समय तो तुम अपना स्कूल का असाइनमेंट कर रहे हो, उस समय तो अपना स्कूल का असाइनमेंट कर रहे हो, और जब तुम्हें सबसे ज्यादा नींद आ रही होती है, सबसे ज्यादा तुम अनप्रोडक्टिव होते हो, उस समय तुम क्या करोगे? उस समय बैठ के भैया मैं नोट्स रिवाइज करूंगा।
तो भैया ये स्कूल का काम कब करें? ये भी तो इंपॉर्टेंट है, इसके नंबर जुड़ने हैं।
कितने कितने नंबर का आता है ये स्कूल का काम? कोई आसपास बुक रखी है? उठाओ उसे।
हाँ भैया ये है जो आपने ओसवाल की बोली थी सैंपल पेपर।
हाँ खोल उसे, एक दो पन्ने आगे कर, उसमें लिखी होगी बेटे के कितने नंबर का तुम्हारी इंटरनल आ रहे हैं।
ये रहा भैया, टर्म वन में दस नंबर है और टर्म टू में मतलब टोटल बीस नंबर है।
हाँ बीस नंबर का है ना। एक बात बता, सौ में से जो तेरे अस्सी नंबर तेरे हाथ में है, उन सभी को छोड़ के तुम सब बीस नंबर के पीछे भाग रहे हो कि भाई अगर ये बीस नंबर का नहीं करा तो मैम इसमें जीरो दे देंगी। मैम जीरो नहीं देती। अगर तुम सोच अपने जो पिछली क्लास में था उसमें कोई फेलियर बच्चा होगा, क्या उसे प्रोजेक्ट वर्क में इंटरनल नंबर में जीरो नंबर दिए होंगे मैम ने? नहीं देती मैडम जीरो। तुम कुछ भी अड़ाप शराब लिख के उसको सबमिट कर दोगे, उसको भरी हुई कॉपी मिलेगी, वो उसमें तुम्हें नंबर दे ही देगी। उस फेलियर बच्चे को भी करीब करीब बीस में से चौदह पंद्रह नंबर दे दिए होंगे। तो इसमें क्यों इतना ज्यादा, उस पांच छह नंबर के लिए क्यों इतना टाइम वेस्ट कर रहे हो, वो एक्स्ट्रा पांच छह नंबर जो तुम्हें मिलने हैं सजाने के। एक और एग्जाम्पल बताता हूं। जब मैं अपनी बारहवीं में था, ठीक है, हम तो कोटा में थे, तो उसमें हमें सिर्फ फरवरी का मंथ मिला गया था अपने बोर्ड के रिवीजन के लिए। उन फरवरी के मंथ में हमें बोर्ड के लिए भी पढ़ना था और ये स्कूल वाले जो प्रोजेक्ट देते हैं ना, ये भी हमें करने थे। तो हम ये नहीं करते थे कि पहले बैठ के भाई मैं प्रोजेक्ट को पहली प्रायोरिटी दूंगा, उसके बाद मैं बैठ के अपना सेल्फ स्टडी करूंगा, ये नहीं करते थे। हम क्या करते थे भाई, जब बिल्कुल ऐसा हो गया ना, दिमाग थक गया है कि भाई अब मेरे से और ज्यादा नहीं होगा, अब मैं या तो सोऊंगा, उस समय मैं क्या करता था कि भाई बैठे अपना ईयरफोन निकाले, किसी बच्चे ने कर रखी है, उसके सामने प्रोजेक्ट निकला, लिखा, सामने रख रखा है, अपनी प्रोजेक्ट फाइल निकाली और उसमें छापना शुरू कर दिया। दिमाग में गाने बज रहे, नींद भी नहीं आएगी। ऐसे करना होता है, अनप्रोडक्टिव टाइम में करना होता है। तुम जाके टीचर को दोगे ना, वो सीधा लास्ट पेज उठाएगी, उसमें टिक मारेगी, हो गया काम। अंदर तुमने क्या लिखा है उसको घंटा फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। एक और बात बताता हूँ, तुम कहोगे भैया ठीक है ये तो हो गया, अब इसके बाद जो नोटबुक कंप्लीशन है वो कहाँ से करें? नोटबुक में भी तो मैम बोलती है नोट्स पूरे लिख के लाओ, मैम बोलती है नोट्स पूरे लिख के लाओ, मैम ये देखती है अंदर कि कैसे नोट्स तुमने लिखे हैं, कौन से क्वेश्चंस लिखे हैं, उसे नहीं फर्क पड़ता अंदर तुमने क्या लिख रखा है, उसको नोटबुक भरी हुई चाहिए बस, ठीक है। तो क्या करो, इसके लिए मैं इफेक्टिव तरीका बताता हूँ। देख, तू जिस भी कोचिंग में पढ़ता है उस कोचिंग में तेरे को जो भी नोट्स लिखवाए गए होंगे तेरे को नोट्स का रिवीजन मारना होता है। मैंने तेरे को बोला है कि इसका ब्लाइंड रिवीजन मारना होता है। तो क्या कर, तेरे को नोटबुक कंप्लीट करनी है, एक चैप्टर उठा कोचिंग का, कोचिंग के नोट्स उठा और यहाँ पे अपनी ब्लैंक नोटबुक रख, ठीक है। तूने क्या करा, एक तरफ तो अपने कोचिंग के नोट्स उठा लिए जिसमें तूने लिखे हुए हैं, एक तूने ब्लैंक नोटबुक उठा ली। अब ये जो कोचिंग की है, इस कोचिंग में जितने भी नोट्स लिखे हुए हैं उन सबको एक बार रिवाइज कर ले, और इनको रिवाइज करने के बाद इस ब्लैंक नोटबुक में बिना देखे इसको लिख। तू एक तीर से दो निशाने मार रहा है, रिवीजन का रिवीजन हो जाएगा तेरा और नोटबुक की नोटबुक कंप्लीट हो जाएगी। इस तरह से करना होता है। इसमें इसमें नहीं कि तुम ईयरफोन लगा के छाप रहे हो, इसमें तो तुम्हारा उल्टा फायदा है अगर तुम बिना देखे देखो लिखोगे तो। इस तरह से सोचो।
अच्छा भैया, जो स्कूल जाते हैं वहाँ पे पढ़ाई तो कुछ होती है नहीं, तो उसका टाइम कैसे यूटिलाइज करें?
अच्छा, स्कूल के लिए आ, देख, तीन तरह के तेरे स्कूल्स हैं इस समय जो चल रहे हैं। मेनली जो सबसे ज्यादा बच्चों का चल रहा है वो चल रहा है तुम्हारा ऑनलाइन स्कूल्स। कुछ लोगों के कुछ स्टेट्स में तुम्हारे ऑफलाइन स्कूल्स भी शुरू हो गए हैं, ठीक है। और कुछ बच्चे हैं जो कि अपने डमी ले रहे हैं। मैं तीनों के बारे में बताता हूं कैसे कैसे हमें अपना मैनेज करना है। देखो, सबसे पहला तो तुम्हारा ऑनलाइन स्कूल है। अगर इसमें तुम्हारा कैमरा ऑफ करवा दिए टीचर तो सबसे ज्यादा तेरे पास फायदा है भाई, अटेंडेंस लगाने बैठना है, कैमरा ऑफ कर, अपना कोचिंग का मॉड्यूल निकाल या फिर कोचिंग के एग्जाम्पल्स निकाल, उसके सवाल निकाल, उसको सॉल्व कर। पर अगर टीचर तुम्हारा कैमरा ऑन करवा रही है, ऑफ है तो बहुत आराम से हो जाएगा। अगर वो ऑन भी करवा रही है तो वो ये नहीं कह रही कि कैमरा नीचे करके मेरे को दिखा कॉपी में तो क्या लिख रहा है, ये नहीं बोलेगी वो, वो कहेगी तेरा मेरे को शक्ल दिखनी चाहिए। तो क्या कर, बस अपनी शक्ल दिखाते रहे, नीचे कॉपी में तो क्या काम कर रहा है, हेड नीचे करके क्या काम कर रहा है क्या पता चल रहा है उसे। तो अपना हेड नीचे कर भाई, कोचिंग का सवाल सॉल्व कर, कोचिंग के मॉड्यूल सॉल्व कर। समझ में आई? तो तूने ऑन में और ऑफ में दोनों में तेरा सॉल्यूशन हो गया। जिस बच्चे के पास भाई डमी है उस डमी के पास तो वैसे ही खूब टाइम है, तो उसका तो कुछ यहाँ पे टेंशन होगी नहीं। अगर कोई बच्चा है जो कि ऑफलाइन स्कूल जा रहा है तो इसमें ट्राई करो, अगर तुम्हें, अगर कोई पेरेंट्स यहाँ पे देख रहा है, ठीक है, अपने पेरेंट्स को जाके बोलियो कि अगर हो सके तो भाई जो वो कंसेंट मांग रहे हैं ऑफलाइन स्कूल्स ज़्यादातर कंसेंट मांग रहे हैं कि भाई पेरेंट्स का कंसेंट लेके आओ फिर उसके बाद जाने देंगे। अगर हो सके, मैं यहाँ पे ये नहीं कह रहा तेरे को कि जाके पेरेंट्स से लड़िया वो, अगर हो सके तो उनसे कंसेंट मांग ले कि भाई नहीं यार मैं ऑफलाइन स्कूल ना जाऊँ, वहाँ पे मेरा टाइम वेस्ट होता है। अगर ऐसा नहीं हो पा रहा हो, तेरे को ऑफलाइन स्कूल जाना ही पड़ रहा है, तो भाई तेरे को छोले भटूरे खाने हैं तो जाके तेल तो खाना पड़ेगा ही। सुनिए ये वाली कहावत?
नहीं तो भैया।
अच्छा, ये काफ़ी एक फेमस सी वो है कहावत। उसमें ये क्या होता है ना, एक बंदा आके बोलता है कि भैया मेरे को तो छोले भटूरे खाने हैं बट मैं ऑयल नहीं खा सकता, मैं तेल नहीं खा सकता, तो मेरे को ना बिना तेल के छोले भटूरे कोई दे दो। तो ऐसा पॉसिबल तो है नहीं। तो इसलिए कहावत की जाती है कि भाई अगर तुम्हें छोले भटूरे खाने हैं, लाइफ में तुम्हें सक्सेस पानी है, तो तुम्हें तेल तो खाना पड़ेगा ही, मतलब कि तुम्हें फेलियर्स तो देखने पड़ेंगे, कुछ कुछ अड़चने तो देखनी पड़ेगी। तो भाई तेरे को बाद में जाके आईआईटी में जाना है या फिर बाद में जाके तेरे को एम्स में जाना है, तो भाई तेरे को ये कुछ कुछ अड़चने जो कि ऑफलाइन स्कूल्स हैं ये तो देखनी पड़ेगी ही। हो सके थोड़ा बहुत मैनेज कर ले, बट ठीक है नहीं हो पा रहा है तो भाई वहां पे टाइम देना पड़ेगा।
हाँ भैया समझ गया, अब सही से करूँगा टाइम मैनेज। भैया ना एक एक और चीज़ पूछनी थी।
हाँ चल जल्दी से पूछ।
भैया मैं जिस कोचिंग में पढ़ रहा हूँ ना, वहाँ के जो टीचर हैं उसके नोट्स में जब अपने कोटा वाले दोस्त के टीचर के नोट से कंपेयर करता हूँ ना, तो मुझे कुछ चीज़ें मिसिंग लगती हैं। वो जो कोटा वाले टीचर है वो कुछ अलग अलग टॉपिक करवाता है, हमारा टीचर वो टॉपिक करवाता ही नहीं है। तो जब मैं ऐसा देखता हूँ तो मुझे लगता है कि यार हमारा टीचर में कुछ कमी है, तो फिर मैं टेलीग्राम से जाके दूसरे टीचर के लेक्चर डाउनलोड कर लेता हूँ, वो देखने लग जाता हूँ। तो ऐसे ना मतलब टाइम बहुत वेस्ट हो जाता है भैया।
अच्छा देखिए यार, थोड़ा सा ना कड़वा लग सकता है बट सच है। इस समय ना हमें बहुत सारे ऑप्शंस मिल चुके हैं कम दाम में। तो हमें क्या होता है ना, जिस टीचर से हम पढ़ रहे हैं उस टीचर ने अगर थोड़ी सी भी गलती कर दी, भाई है तो वो भी इंसान, उससे मान लो थोड़ी सी भी गलती हो गई, उससे थोड़े से एक दो टॉपिक छूट भी गए, भाई हम हो जाते हैं बिल्कुल कि भाई ये टीचर बेकार है, वो फलाना टीचर वहां पे पढ़ाता है, इतने सस्ते में पढ़ा रहे, चलो वहां जाके पढ़ने लग जाते हैं। अबे यार थोड़ा धीरज रखो, दस बीस साल से वो टीचर पढ़ा रहा है, फालतू फंड में ऐसी तो टॉपिक नहीं खा जाएगा, क्या पता उसके पीछे कोई और मोटिव हो उसका, क्या पता वो उस टॉपिक को थोड़ी दिनों बाद कवर करवाए। तो थोड़ा धीरज तो रखो। इतनी जल्दी एक्साइटेड हो जाते हैं कि भाई हमारा टीचर तो बेकार है, इस फलाना टीचर ने, ये जो कोटा का टीचर है ये तो बहुत अच्छा पढ़ा रहा है, यहाँ से जाके पढ़ना शुरू कर देते हैं। ऐसे नहीं होता है। दिक्कत मैं तेरे को बताता हूँ, सेम चीज ही हमारे कोटा में भी होती थी। हम क्या करते थे ना कि भाई जिस बैच में हम पढ़ रहे हैं, हमें लगता था कि यार इस बैच के अलावा जो वो वाला फलाना बैच है ना, उस बैच के टीचर बहुत अच्छे हैं, तो हम सोचते थे कहीं पे जाके वहां पे बैठ जाते हैं। फिर वहां पे बैठते थे तो वो तीसरा बैच बहुत अच्छा लगने लग जाता था। तो ये जो बच्चे होते हैं ना जो बैच चेंज करते रहते हैं, कोचिंग चेंज करते रहते हैं, ये बस कोचिंग ही चेंज करते रह जाते हैं, इनका सिलेक्शन नहीं हो पाता। अबे भरोसा रखो उस टीचर पे, तुमने उसका डेमो लेक्चर देखे हैं, तुमने उसको पैसे दिए हैं, वो तुम्हें उस गेट तक पहुंचाने में पूरा सक्षम है। जो उस कोचिंग का मालिक है वो दिमाग रख के उस टीचर को रखेगा, ऐसे ही नहीं फालतू फंड में उस टीचर को रख लेगा। तो ये नहीं कि भाई हम इस टीचर से हमें समझ में नहीं आ रहा है, चलो अब उठा के टेलीग्राम पे दूसरा लेक्चर देखते हैं, वहां का लेक्चर देखेंगे, वहां टाइम वेस्ट करेंगे। यार इतना टाइम है तेरे पास? पहले तो तू बोल रहा है कि भैया मेरे को सेल्फ स्टडी के लिए टाइम नहीं मिल रहा है, यहाँ पे ये कर रहा हूं मैं, ये कर रहा हूं, अब तू कह रहा है कि मैं बैठ के जाके दूसरे टेलीग्राम पे भी लेक्चर देख रहा हूँ। ऐसे नहीं है, टीचर पे विश्वास रख। एक टीचर का मात्र काम है तेरे को गाइड करना, तेरे को थोड़ा बहुत उसके उस आईआईटी तक की या फिर एम्स तक की राह दिखाना। उस राह पे कोई पत्थर है तो ये बताना कि भाई यहाँ यहाँ पत्थर है, यहाँ यहाँ से यहाँ चलियो, उस राह पे चलना तो तेरे को खुद ही पड़ेगा। तो टीचर में कमी नहीं होगी, टीचर पूरा अपना हंड्रेड परसेंट दे रहा होगा। डिपेंड ये करता है क्या तू उसका हंड्रेड परसेंट सुन रहा है, क्या तू उस पर भरोसा रख रहा है, क्या तू उसके साथ एंड तक है। एंड तक वो हर एक टॉपिक तेरे से करवा देगा जो हर एक टॉपिक दूसरी कोचिंग में, फलाना कोचिंग में तू सोच रहा है तेरा रह गया है। क्या मेरी बात समझ में आई? इस तरह से हमें पढ़ना है, पूरा भरोसा रख उस पर।
ओके थैंक यू भैया, थैंक यू सो मच.
अरे कोई बात नहीं यार, ऐसी कोई बड़ी बात कोई है। एक चीज और बताइए, बीजीएमआई क्या होता है?
बीजीएमआई है भैया, ये तो वही है, मतलब जो पहले पबजी था ना, उसका नाम अब चेंज करके बीजीएमआई कर दिया इन्होंने।
ओ भाई साहब, अभी मैंने इंस्टा पे ये पूछे थे ना क्वेश्चंस, उनमें से एक बच्चा आया, उसने देख आंसर क्या लिखा कि भैया ये, ये, ये करता हूँ, फिर उसके बाद ये करता हूँ, फिर एक से दो मैं बीजीएमआई, फिर उसके बाद फिर पढ़ता हूँ, फिर उसके बाद बीजीएमआई आठ बजे तक। मैंने कहा यार सारी टर्म मेरे को समझ में आ रही है, पर ये बीजीएमआई क्या भला है, ये समझ में नहीं आया। पबजी होता है ये, अलग लेवल पे है भाई तुम सब। चलो जाओ, जिसने भी ये लिखा था गजब भाई, तू तू जा चल पढ़ ले जा, बाय चल।
ओके भैया बाय।